गुड़िया सुंबुल ने कौन सा राज छुपा रखा था? सर बिरयानी तो बहुत ज़बरदस्त है, भाभी जी के हाथों में तो जादू है, इतनी लजीज बिरयानी मैंने आज तक नहीं खाई, बिलाल ने बिरयानी खाते हुए फरहान से कहा। ये तो सच है, तुम्हारी भाभी के हाथों में जादू है, लेकिन आज ये जादू भाभी का नहीं तुम्हारे भाई के हाथों का है, फरहान ने हंसते हुए कहा। मैं कुछ सम नहीं, क्या ये बिरयानी भाभी जी ने नहीं बनाई? बिलाल ने हैरत से पूछा। नहीं, मैंने बनाई है। क्या है कि कल तुम्हारी भाभी के ऑफिस में एक ज़रूरी मीटिंग थी और वे आते आते लेट हो गई थी, तो मैंने सोचा चलो आज मैं भी अपना जादू दिखाऊं, फरहान ने खाना खत्म करते हुए कहा। अरे वाह सर, आप भी इतना अच्छा खाना बनाते हैं। वैसे भाभी जॉब करती हैं तो घर के काम कौन करता है? आप लोगों को तो बड़ी दिक्कत होती होगी, यहाँ दुबई में कोई मेड मिलना भी तो आसान नहीं है, बिलाल ने उत्सुकता से पूछा। हाँ, मेड मिलना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन हम दोनों मिलकर मैनेज कर ही लेते हैं। थोड़ी बहुत काम मैं भी कर लेता हूँ, फरहान ने मुस्कुराते हुए कहा। इतने बड़े मैनेजर होकर घर के काम खुद करते हैं और बीवी ऑफिस जाती है, बिलाल मन ही मन हंसा, पर कुछ कह नहीं पाया। आखिर फरहान उसका सीनियर जो था। दशमलव आठ महीने पहले ही बिलाल लखनऊ से दुबई आया था। एक बड़े बैंक में उसे अच्छी जॉब मिल गई थी। उसका सीनियर फरहान दिल्ली से था और बहुत ही हंसमुख व मिलनसार। दोनों में खासी दोस्ती हो गई थी। अक्सर लंच दोनों साथ करते थे। फरहान के लंच में हमेशा ही लजीज खाने होते थे, तो बिलाल ने सोचा शायद उसकी बीवी घर पर ही रहती होगी। उसे यह जानकर बड़ी हैरानी हुई कि वे भी कहीं जॉब करती हैं। वैसे बिलाल की खुद की बीवी उजमा भी खाना अच्छा ही बना लेती थी, लेकिन इतना अच्छा नहीं जितना फरहान के घर से आता था। कुछ दिनों बाद बातों ही बातों में फरहान ने बताया कि उसकी बीवी मुंबुल कुछ दिनों के लिए भारत गई हुई है। ऐसे में बिलाल ने एक दिन फरहान को अपने घर खाने की दावत दे डाली। फरहान ने उजमा के बनाए खाने की बहुत तारीफ की और सुंबुल के वापस आने पर दोनों को अपने घर बुलाने की दावत भी दे डाली। कुछ दिनों बाद मुंबुल भारत से वापस आ गई तो एक दिन फरहान ने बिलाल को घर पर दावत दे दी। छुट्टी के दिन बिलाल और उजमा फरहान के घर पहुंच गए। आइए आइए भाभी जी, फरहान ने दोनों का स्वागत करते हुए कहा, सुनिए मेहमान लोग आ गए हैं। फरहान ने दोनों को ड्राइंग रूम में बैठाया और किचन में काम कर रही अपनी बीवी को आवाज़ दी। ड्राइंग रूम काफ़ी करीने से सजा था। बिलाल और उजमा दोनों ही प्रभावित हुए बिना नहीं रह सके। जैसे ही सुम्बुल किचन से बाहर आई, बिलाल को एक जोर का टका लगा। उसे यकीन ही नहीं हुआ कि उसके सामने मुम्बुल खड़ी है, उसकी पुरानी मंगेतर। बिलाल को देखकर सुम्बुल भी एक पल के लिए ठिठक गई, लेकिन फिर जल्दी ही सामान्य हो गई। मुम्बुल और उजमा जल्द ही घुल मिल गईं और उजमा भी सुम्बुल की मदद करने के लिए किचन में चली गई। टीवी पर आईपीएल का मैच चल रहा था और फरहान विराट कोहली की बैटिंग की तारीफ कर रहा था, लेकिन बिलाल का दिमाग तो जैसे एकदम ही शून्य हो गया था। उसे उम्मीद नहीं थी कि एक दिन मुम्बुल इस तरह उसके सामने आ जाएगी। खाने की टेबल पर उजमा मुम्बुल के बनाए खाने की खूब तारीफें कर रही थी। अरे बिलाल, तुम्हें पता है हमारी ससुराल भी तुम्हारे पड़ोस में ही है। तुम लखनऊ से हो और सुम्बुल कानपुर से। बातों ही बातों में लखनऊ का जिक्र आया तो फरहान ने बिलाल से कहा, अच्छा अगली बार कानपुर आएंगे तो लखनऊ भी तशरीफ लाइएगा। बिलाल बस इतना ही कह पाया। मुम्बुल के सामने ज़्यादा बोलने में वह बहुत कह रहा था। घर वापस पहुंचकर उजमा तो जल्दी सो गई, लेकिन बिलाल की आंखों से नींद कोसों दूर थी। गुजरा हुआ कल एक फिल्म की तरह उसके जेहन में चलने लगा। बिलाल के पिताजी और सुम्बुल के पिताजी की आपस में जान पहचान थी। एक माइनस दो बार बिलाल के पिताजी जब कानपुर गए तो उन्होंने वहां सुम्बुल को देखा और उसको बिलाल के लिए पसंद कर लिया। लड़का पढ़ा लिखा और अच्छा था और फिर घर बार भी देखा भाला हुआ तो सुम्बुल के पिताजी को भी इस रिश्ते में कोई हरज नहीं दिखाई दिया। फिर कुछ दिनों बाद दोनों की मंगनी हो गई और शादी लगभग एक साल बाद होनी तय की गई। फिर अक्सर दोनों एक दूसरे से बातें करने लगे, मगर शादी से कुछ ही दिन पहले एक दिन अचानक बिलाल के पिताजी ने मुम्बुल के पिताजी को फ़ोन करके शादी के लिए मना कर दिया। वजह पूछने पर उन्होंने सिर्फ इतना ही कहा कि उन्हें लगता है कि सुम्बुल उनके घर में एडजस्ट नहीं हो पाएगी। थोड़ी देर बाद ही सुम्बुल ने बिलाल से मैसेज करके इस फैसले की वजह जाननी चाहिए। I am sorry Sumbul, लेकिन मुझे और घर वालों को लगता है कि तुम हमारे घर के माहौल में एडजस्ट नहीं हो पाओगी, बाद में मुश्किलें हों, इससे अच्छा है कि हम अभी अपने रास्ते अलग कर लें, बिलाल ने जवाब दिया। वैसे दिल ही दिल में उसे भी अच्छा नहीं लग रहा था। इतने दिनों तक मंगनी होने और सुम्बुल से बातें करने के बाद वह भी मन ही मन उसे चाहने लगा था, मगर अचानक ऐसा क्या हो गया जिससे आपको लगा मैं वहाँ एडजस्ट नहीं हो पाऊंगी? मुम्बुल ने फिर सवाल किया। उसकी सम नहीं आ रहा था कि आखिर उसने ऐसा क्या कर दिया जिससे बिलाल और उसके घर वाले उससे रिश्ता खत्म करने पर आमादा हो गए। अभी दो दिन पहले ही तो बिलाल के पिताजी किसी काम से कानपुर आए थे और उनके घर भी आए। उसे याद नहीं आ रहा था कि उसने ऐसा क्या किया जिससे बात यहाँ तक पहुँची। अभी दो दिन पहले अब्बू आपके घर गए थे। उन्होंने आकर बताया कि जब तक वे आपके घर में रहे आपने किसी काम को हाथ नहीं लगाया। खाना बनाना या घर के बाकी काम सिर्फ आप की अम्मी ही करती रहीं और आप बस अपने लैपटॉप पर बैठी रहीं या नेल पॉलिश लगाती रहीं। अब्बू का मानना है कि हमें अपने घर के लिए एक सजावटी गुड़िया नहीं चाहिए, बल्कि ऐसी लड़की चाहिए जो घर संभाल सके और जो तेरी अम्मी को आराम दे सके। बिलाल ने एक लंबा चौड़ा मैसेज भेजा, आपको एक बार मुंह से बात तो कर लेनी चाहिए थी। बिना पूरी बात जाने आप लोग इतना बड़ा फैसला कैसे कर सकते हैं? काफ़ी देर बाद मुम्बुल ने जवाब दिया, बात करने लायक कुछ है ही नहीं। वैसे भी अब हमें एहसास हो गया है कि जॉब करने वाली लड़की घर नहीं चला सकती। अगर आप नौकरी छोड़ कर घर की सारी जिम्मेदारियां संभालने के लिए तैयार है तो मैं अब्बू से एक बार बात कर सकता हूँ। वैसे जहाँ तक मुँह लगता है आप अपनी जॉब छोड़ने के लिए भी तैयार नहीं होंगी, इसलिए बेहतर यही रहेगा कि हम अपनी राहें अलग कर लें। बिलाल ने बात खत्म करने की नीयत से लिखा और फिर सुम्बुल का कोई जवाब नहीं आया। जल्द ही उसकी शादी उजमा से हो गई। कुछ दिनों बाद ही उजमा पर घर की सारी जिम्मेदारियां आ गईं। शुरू शुरू में तो सब ठीक रहा, लेकिन कुछ दिनों बाद ही घर में कलह होने लगी। बिलाल के तीन और छोटे भाई बहन थे और सबके लिए खाना बनाना और दूसरे काम करना उजमा को पसंद नहीं था। बिलाल की अम्मी भी बहू के आने के बाद घर के कामों से बिल्कुल बेफिक्र हो गई थी और घर के सारे काम उजमा को अकेले ही करने पड़ते थे। फिर तो रोज रोज घर में कलह होने लगी। बिलाल ऑफिस से आता तो अम्मी उसके सामने उजमा की शिकायतें ले कर बैठ जाती। उजमा के पास जाता तो वह सबकी शिकायतें लेकर बैठ जाती। तंग आकर बिलाल ने दुबई के एक बैंक में नौकरी के लिए अर्जी दे दी और दुबई आ गया। रोज रोज की चिक चिक से तो उसको आज़ादी मिल गई, लेकिन दुबई आकर भी उज़्मा खुश नहीं थी। उसे लगता था कि बिलाल घर के कामों में उसकी ज़रा भी मदद नहीं करता। वहीं बिलाल घर के काम करने को अपनी शान के खिलाफ समझता था। बचपन से लेकर आज तक उसने घर के किसी काम को हाथ तक नहीं लगाया था। उसका मानना था कि घर के काम सिर्फ औरतों को ही करने चाहिए और मर्दों को सिर्फ कमाने के लिए काम करना चाहिए। सुंबुल और उज़्मा अक्सर मिलने लगी। दोनों परिवार छुट्टी के दिन एक दूसरे के घर चले जाते या दुबई के खूबसूरत समुद्र तट पर साथ साथ घूमते। हालांकि बिलाल हमेशा सुंबुल के सामने असहज सा रहता था। उस दिन उज़्मा कुछ उदास सी थी तो सुंबुल ने उससे उसकी उदासी की वजह पूछी। मेरी बहन की मंगनी टूट गई, लड़का किसी और से शादी करना चाहता है, जबकि घर वाले जबरदस्ती उस की शादी मेरी बहन से कर रहे थे। कल उन दोनों ने कोर्ट में शादी कर ली, उज़्मा ने बड़ी उदासी के साथ कहा। फरहान और सुंबुल को सुनकर बड़ा दुख हुआ। जल्द ही शादी होने वाली थी, अब कितनी दिक्कत आएगी मेरी बहन की शादी में, कितनी बदनामी होगी उस की, उज़्मा ने ठंडी सांस लेते हुए कहा। इसमें उसका क्या कसूर है, रिश्ता तो लड़के ने खत्म किया है, तो बदनामी आप की बहन की क्यों होगी? फरहान ने उज़्मा को दिलासा देते हुए कहा। भाई साहब, लड़के का कसूर कौन मानता है, सभी लड़की पर ही उंगली उठाते हैं। उज़्मा की आंखें नम हो उठी थीं। जमाना बदल गया है, आपकी बहन की कोई गलती नहीं है, इसलिए आप फिक्र मत कीजिए। हो सकता है उसके लिए इससे कुछ अच्छा ही लिखा हो, फरहान ने कहा। वैसे आपको पता है, मुम्बुल की भी मंगनी एक बार टूट चुकी थी, फिर देखिए ना कितनी अच्छी लड़की मुंह मिल गई। क्या कुछ देर की खामोशी के बाद फरहान ने प्यार भरी नजरों से मुम्बुल को देखा। भला इस जैसी इतनी प्यारी लड़की से कौन शादी नहीं करना चाहेगा, उज़्मा ने मुम्बुल की तरफ देखकर कहा। मुम्बुल थोड़ी असहज हो गई थी, खासतौर पर जब तब बिलाल भी वहां मौजूद था। उधर बिलाल भी एकदम चुप बैठा था। क्या वह लड़का भी किसी और को चाहता था? उज़्मा मुम्बुल की कहानी जानने के लिए उतावली हो उठी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं थी। असल में उनके घर वालों को लगा कि मैं जॉब करती हूँ तो घर के काम नहीं करूँगी। उनको अपने घर के लिए कोई सजावटी गुड़िया नहीं चाहिए थी। थोड़ी देर चुप रहने के बाद सुंबुल ने धीमी आवाज में कहा, अरे आप तो जॉब के साथ साथ अपने घर का भी कितना ख्याल रखती हैं, इतना अच्छा खाना भी बनाती हैं, घर भी इतना अच्छा रखती हैं, क्या उन लोगों ने कभी आप का घर नहीं देखा था। उजमा को यकीन नहीं हो रहा था कि मुम्बुल जैसी खूबसूरत और इतने सलीके वाली लड़की को कोई कैसे छोड़ सकता है। असल में एक बार उनके अब्बू हमारे घर आए थे। उस दिन संडे था। आमतौर पर अपने घर पर सारा काम मैं और अम्मी मिलकर ही करते थे। शादी में कुछ ही दिन रह गए थे तो अम्मी ने मुँह जबरदस्ती घर के काम करने से मना कर रखा था। फिर मैं भी जॉब छोड़ने वाली थी तो अपना काम हैंडओवर कर रही थी और इसलिए लैपटॉप पर काम कर रही थी। लेकिन उनके अब्बू को लगा कि शायद मैं कभी घर के काम नहीं करती और इसलिए उन लोगों ने ये रिश्ता तोड़ दिया। मुम्बुल ने पूरी बात बताई और उस लड़के ने भी कुछ नहीं कहा। उजमा ने हैरत से पूछा। नहीं, उसने भी बिना मेरी बात सुने अपने घर वालों की बात मान ली। मुँह अपनी सफाई देने का मौका ही नहीं मिल, सुम्बुल ने एक उदास मुस्कान के साथ कहा और फिर उसने एक उचटती हुई नज़र बिलाल पर डाली तो वह शर्म से पानी पानी हो गया। वैसे देखा जाए तो अच्छा ही हुआ, ये सब नहीं होता तो मुँह इतने अच्छे पति कहाँ मिलते। सुम्बुल ने मोहब्बत भरी नज़रों से फरहान की तरफ देखते हुए कहा। ये तो कुदरत का कमाल है, फरहान ने अदब से सिर काते हुए कहा तो सुम्बुल और उजमा दोनों ही हंस पड़ी। वैसे भी अब जमाना बदल गया है, आज लड़कियां जॉब के साथ साथ घर भी अच्छी तरह संभाल रही हैं और अगर ऐसे में हम हस्बैंड लोग घर के कामों में थोड़ी मदद कर दें तो इसमें बुराई ही क्या है, आखिर घर भी तो दोनों का ही होता है। फरहान ने थोड़ा गंभीर होते हुए कहा। भाभी आप बेफिक्र रहें, आपकी बहन के लिए अच्छा लड़का हम भी ढूंढेंगे, फरहान ने उजमा को दिलासा दिया। थोड़ी देर बाद फरहान सबके लिए आइसक्रीम लेने चला गया और उजमा वॉशरूम चली गई। I am sorry Mumbul ji, आज मैं अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हूँ। मैंने बिना सच जाने आपको इतनी तकलीफ पहुँचाए, मुँह माफ कर दीजिएगा। मुम्बुल को अकेला देखकर बिलाल उसके पास आया, सिर का सुम्बुल से माफ़ी मांगने लगा। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है मुँह, आपसे कोई शिकायत नहीं है, शायद हमारे हिस्से में यही लिखा था। मुम्बुल को उसके चेहरे पर शर्मिंदगी के भाव साफ नजर आ रहे थे। उसके दिल में बिलाल के लिए कोई मलाल नहीं था। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बिलाल के मन से बड़ा बो उतर गया था। शाम को बिलाल और उजमा जब घर लौटे तो उजमा के सिर में दर्द हो रहा था। वह आंखें बंद कर थोड़ी देर के लिए लेट गई। तुम बहुत थक गई होंगी, तुम आराम करो, आज कॉफ़ी मैं बनाता हूँ। घर पहुंचकर बिलाल ने उजमा से कहा तो उजमा की हैरत की इंतहा न रही। अरे आज आपको यह क्या हो गया, आप तो घर के काम करने को बिल्कुल अच्छा नहीं मानते। उजमा को बिलाल का ये रूप देखकर हैरानी भी हो रही थी और खुशी भी। फरहान भाई सही कहते हैं, घर तो शौहर और बीवी दोनों का ही होता है, तो क्यों न घर के काम भी दोनों मिलजुल कर करें। बिलाल ने मुस्कुराते हुए कहा। अरे ये कैसी कॉफ़ी बनी है? बिलाल ने कॉफ़ी का पहला घूंट लेते ही बुरा सा मुंह बनाया। हाँ, चीनी थोड़ी ज़्यादा है, दूध थोड़ा कम है और कॉफ़ी भी थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन ये दुनिया की सबसे अच्छी कॉफ़ी है। उजमा ने बिलाल की तरफ प्यार भरी नज़रों से देखते हुए कहा तो बिलाल को भी चारों तरफ रंग बिरंगे फूल दिखाई देने लगे। दोनों के रिश्ते का एक नया अध्याय शुरू हो चुका था। साइबर ट्रैप, क्या कायम रह सका मानवी का भरोसा? ओएमजी, कहाँ थे यार? थोड़ा बिजी था, तुम सुनाओ। Anything new? How are you? कैसा चल रहा तुम्हारा काम? के मतलब ओके, शॉर्ट फॉर्म के, हा हा हा, तुम और तुम्हारे शॉर्ट फॉर्म्स, हा हा हा, को तुम एल ओ एल भी लिख सकते हो, मतलब लाफिंग आउट लाउड। हा हा, वही एल ओ एल। पर एक पहेली अब तक नहीं सुलझी, अब टालो नहीं, बता दो। के पी मतलब क्या पहेली? हा हा हा, मतलब कुछ भी शॉर्ट और क्या। ओके, मुझे बहस नहीं करनी, अब पहेली बुझाना बंद करो और जल्दी से ऑनलाइन वाला नाम छोड़कर अपना रियल नेम बताओ। The Rockstar. उहूं, ये तो हो ही नहीं सकता, कुछ तो रियल बताओ, न चेहरा दिख रहा न नाम रियल। हा हा हा, तुम तो बस मेरे नाम के पीछे ही पड़ गई हो। अरे बाबा, ये तो बस फेसबुक के लिए है, जैसे तुम्हारा नाम स्वीटी मनु, वैसे मेरा नाम। तो तुम्हारा असली नाम क्या है? असलियत फिर कभी। बाय बाय। हमेशा ऐसे ही टाल जाते हो, कह देती हूँ अगर अगली बार तुमने अपना नाम नहीं बताया और अपना चेहरा नहीं दिखाया तो फिर सीधा ब्लॉक कर दूंगी, याद रखना, कोई मजाक नहीं। एल ओ एल, मजाक नहीं, बिल्कुल सच। चल चल देखेंगे। ठीक है, फिर तो देख ही लेना। हर रोज लड़की लड़के से उसका असली नाम और पहचान पूछती, लेकिन लड़का बात ही बदल देता। लड़की धमकी देती और लड़का हंस कर टाल देता। दरअसल दोनों को ही पता था कि यह तो कोरी धमकी है। सच के धरातल से कोसों दूर दोनों एक दूसरे से बात किए बगैर रह नहीं पाते थे। कंप्यूटर की भाषा में चैटिंग उनकी रोजमर्रा की जीवनचर्या का हिस्सा थी। दोनों के बीच दोस्ती की पहल लड़के की ओर से ही हुई थी। दोनों के सौ से अधिक म्यूचुअल फ्रेंड्स थे। लड़के ने लड़की की डीपी प्रोफाइल फोटो देखी और बस फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दी। लड़की ने भी इतने सारे म्यूचुअल फ्रेंड्स देखकर रिक्वेस्ट स्वीकार कर ली। बस बातचीत का सिलसिला चल निकला, कभी ऊटपटांग तो कभी गंभीर। दोनों एक ही शहर से थे तो कई कॉमन फ्रेंड्स भी निकल आए। एक दिन बातचीत करते हुए लड़की लड़के की पहचान पर अटक गई। तुमने अपना चेहरा क्यों छिपा रखा है यार, एकदम मिस्टीरियस मैन टाइप, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, कभी भी बिल्कुल अजनबी सा लगता है। एक बात बताऊं, मैं भीड़ में या सोशल साइट्स पर बहुत असहज महसूस करता हूँ। हम क्यों? अगर ऐसा है तो सोशल साइट पर क्यों हो? बिजनेस की वजह से यहाँ होना मजबूरी है। ओके ठीक है, पर हम लोग इतने समय से एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, हम दोनों के बीच राज जैसा तो कुछ होना नहीं चाहिए। मुझे तो अपना चेहरा दिखा ही सकते हो प्लीज़। इस बार लड़का उसके आग्रह को टाल नहीं पाया। बिना नानुकुर के उसने अपनी फोटो भेज दी। ओएमजी, इस युग में भी इतनी घनी मूंछें यहाँ आने के ओएमजी, इस युग में भी इतनी घनी मूंछें यहाँ आने के बाद तो सबकी मूंछें सफाचट हो जाती हैं। एलओएल। अच्छा एक बात बताओ, तुम्हारा नाम स्वीटी है या मनु? गैस करो। उमम, स्वीटी। नहीं, मानवी नाम है मेरा, सहेलियां मनु कहकर बुलाती हैं। तुम्हारा नाम भी मनु ही है ना? नहीं, मानव नाम है। एलओएल। ओके, बाद में बातें करते हैं, मीटिंग का समय हो गया है। Okay, BOL. अब ये बीओएल का मतलब क्या हुआ? Best of luck Buddha. Okay bye. मतलब कुछ भी तो शॉर्टकट। हाँ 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 हाँ, बाय। छोटे शहरों से युवक जब महानगरों का रुख करते हैं तो दोस्तों की संगत में सबसे पहली कुर्बानी मूंछों की ही होती है। भले ही जवानी कब की गुजर गई हो, पर मूंछें छिलवाकर जवान दिखने की ख्वाहिश बनी रहती है। इस मामले में मानव थोड़ा अलग था। उसे अपनी मूंछें बेहद प्रिय थीं। बड़े शहर ने उसकी मूंछों को नहीं छीना था। अपने सपनों को मूर्त रूप देने के लिए वह घर से पैसे लिए बिना महानगर भाग आया था। अपनी मेहनत और लगन से उसने नौकरी तो पाली, लेकिन मूंछें कटने नहीं दी। घनी मूंछें उसके चेहरे पर फबती थीं। वास्तविक दुनिया में वह महिलाओं से दूर रहता था, उन से जल्दी घुल-मिल नहीं पाया था, लेकिन आभासी दुनिया में महिलाओं से चैटिंग और फ्लर्टिंग करना उसकी आदत थी। लफाजी में उससे कोई नहीं जीत पाता था। उसकी इसी काबिलियत पर महिलाएं रीझ जाती थीं। मानवी और मानव दोनों के नाम बिल्कुल एक से थे, लेकिन दोनों एक दूसरे से एकदम अलग थे। जहां मानव किसी भी बात को गंभीरता से नहीं लेता, चाहे वह रिश्ते की ही क्यों न हो, वहीं मानवी के लिए छोटी छोटी चीजें भी महत्वपूर्ण हुआ करती थीं। वह टूट रहे रिश्तों को जोड़ने की कोशिश में लगी रहती। उसने अपने माता पिता को अलग होते देखा था। वह अपनों के खोने का दर्द अच्छी तरह जानती थी। उसे लगता था कि मर रहे रिश्ते में भी जान फूंकी जा सकती है, बशर्ते सच्चे दिल से इसके लिए कोशिश की जाए। मानवी और मानव की रुचि लगभग एक सी थी। दोनों को ही पढ़ने और नाटक का शौक था। शेक्सपियर और उनका लिखा ड्रामा रोमियो जूलियट दोनों के ही पसंदीदा थे। चैटिंग करते हुए वे घंटों रोमियो जूलियट के संवाद बोलते हुए उन्हें जी रहे होते। उन दोनों के कुछ चुनिंदा दोस्तों को इसकी भनक लग चुकी थी। दोनों के कॉमन फ्रेंड्स उन्हें रोमियो जूलियट कहकर छेड़ने लगे थे। मानव और मानवी दोनों हमउम्र थे। वे एक ही शहर के रहने वाले थे और महानगर में अपना भविष्य संवार रहे थे। मानवी भी उसी महानगर में नौकरी कर रही थी जहां मानव की नौकरी थी। शुरुआत में हल्की फुल्की बातचीत से शुरू होने वाली चैटिंग धीरे धीरे 24 घंटे वाली चैटिंग में बदल गई थी। कभी स्माइली, कभी इमोजी, कभी साइन लैंग्वेज तो कभी हम नज़दीकियां बढ़ीं और बात वीडियो कॉलिंग तक पहुंच गई। दोनों साइबर लव की गिरफ्त में आ चुके थे। अब तक साक्षात मुलाकात यानी आमना सामना नहीं हुआ था, लेकिन प्यार परवान चढ़ चुका था। साइबर दुनिया में एक दूसरे की बातों का वैचारिक विरोध करते हुए एक समय ऐसा आया जब दोनों एक दूसरे के कट्टर समर्थक हो गए। पहली बार दोनों एक कॉफ़ी शॉप पर मिले। मोबाइल पर दिन रात चाहे जितनी भी बातें कर ले, पर इस पहली मुलाकात में मानव की नज़रें लगातार झुकी रहीं। मानवी की तरफ उसने नज़र उठाकर भी नहीं देखा। यही नहीं, उससे बातें करते हुए मानव के हाथ पांव कांप रहे थे। जो लड़का सोशल नेटवर्किंग साइट पर इतना बिंदास हो, उसका ये रूप देखकर मानवी की हंसी रुक नहीं रही थी और मानव अपनी झेप मिटाने के लिए इधर उधर की बातें करने और जबरदस्ती चुटकुले सुनाने की कोशिश कर रहा था। बीतते समय के साथ मानवी का मानव पर भरोसा गहरा होता चला गया। दुनिया से बेखबर दोनों ने उस महानगर में एक साथ एक ही फ्लैट में रहने का निर्णय ले लिया। अब वे दोनों एक दूसरे के पूरक और साझेदार बन गए थे। मानव कभी खुलकर नहीं हंसता था और मानवी की खुशी अक्सर मानव के होठों पर छिपी मुस्कान में फंस कर रह जाती। गर्मी अपने चरम पर थी, पर इश्क के मौसम ने दोनों के एहसास ही बदल डाले थे। एक रोज जब गर्मी के उबाऊ मौसम से ऊब कर सूखी सी दोपहर उबासी ले रही थी, पारा चालीस डिग्री पहुंचने को था। गर्मी से बचने के लिए लोग अपने घरों में दुबके पड़े थे। प्यासी चिड़ियां पानी की खोज में इधर उधर भटक रही थीं। उस रोज दोनों ही जल्दी घर चले आए थे। उस उबाऊ और तपती दोपहरी में सारे बंधन टूट गए। उमस और इश्क अपने उत्कर्ष पर था। उस दिन घर घर नहीं रहा, पृथ्वी बन गया और मानव मानवी पूरी पृथ्वी पर अकेले बिल्कुल आदमहुआ की तरह तृप्त मानव गहरी नींद सो गया। लेकिन मानवी की आंखों में नींद नहीं थी। मानवी के होठों पर मुस्कान तैर गई। देर तक उस सुखद एहसास को वह महसूस करती रही। उस दिन मानवी को एक पूर्ण महिला होने का एहसास हुआ। उसका अंग अंग खिल चुका था, चेहरे पर कांति महसूस हो रही थी, चाल में अल्हड़पन की जगह लचक आ गई थी। उन दोनों के बीच कोई कमिटमेंट नहीं था, कोई सात फेरे और वचन नहीं, नहीं मांग में सिंदूर या मंगलसूत्र का बंधन, लेकिन एक भरोसा था। उसी भरोसे पर तो मानवी ने अपना सब कुछ न्योछावर कर दिया। मानवी की दुनिया अब मानव के इर्द गिर्द सिमटने लगी थी। उसे अब सोशल साइट्स पर महिलाओं के संग मानव की फ्लर्टिंग पसंद नहीं आती थी। इस पर मानवी अक्सर अपना गुस्सा जाहिर भी कर देती और मानव खामोश रह जाता। छोटे शहर की यह लघु प्रेम कथा धीरे धीरे बड़ी कहानी में बदलती जा रही थी। मानव की बुलेट की आवाज़ मानवी दूर से ही पहचान जाती। जब दोनों अपने शहर जाते तो ये बुलेट ही थी जो दोनों को मिलवा पाती। मानव की बुलेट धड़ धड़ाती मानवी की खिड़की पर आ जाती। एक दूसरे की एक झलक पाने के लिए बेताब। दोनों के होठों पर मुस्कान थिरक उठती। दोनों आपस में अक्सर वैसे ही बातें करने लगते जैसे कि सचमुच के रोमियो जूलियट हों। दोनों की लव लाइफ भी बुलेट की तरह ही तेज गति से भाग रही थी। अंतर सिर्फ इतना था कि बुलेट शोर मचाती है और यह बेहद खामोश थी। दिन बीत रहे थे। कुछ करीबी दोस्तों के सिवा उन दोनों के इस सहजीवन की खबर किसी को नहीं थी। उन्हें एक साथ रहते दो साल हो गए थे। एक दिन मानवी के मोबाइल पर उन दोनों की एक अंतरंग तस्वीर किसी अनजान नंबर से आई। ये देख मानवी के होश उड़ गए। वो इस बारे में बात करने के लिए मानव को ढूंढने लगी, पर मानव उसे पूरे घर में कहीं नहीं मिला। उसका फोन भी स्विच ऑफ आ रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उनकी यह तस्वीर किसने ली। इतनी अंतरंग तस्वीर या तो वह खुद ले सकती थी या फिर मानव। उसे समझ नहीं आ रहा था कि यह तस्वीर भेजने वाले तक पहुंची कैसे। उसने तस्वीर भेजने वाले नंबर पर फोन लगाया पर वह भी स्विच ऑफ था। उसके बाद मानवी ने एक कॉमन फ्रेंड को फोन करके सारी बातें उसे कह सुनाई। उसने थोड़ी ही देर में इस संबंध में बहुत सारी ऐसी सूचनाएं मानवी को दी जिससे उसके पैरों के सारी ऐसी सूचनाएं मानवी को दी जिससे उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। उसने बताया कि उन दोनों की और भी ऐसी कई तस्वीरें व वीडियोज मानव ने एक साइट पर अपलोड कर रखे हैं। मानव ने, हाँ मानव ने। मानवी को ये सुनकर अपने कानों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। उसे लग रहा था कि शायद उन दोनों के रिश्ते को वह कॉमन फ्रेंड तोड़ना चाहता है, इसलिए ऐसा कह रहा है। लेकिन फिर मानव का फोन स्विच ऑफ क्यों आ रहा है? ऐसा तो वह कभी नहीं करता है। अब मानवी को पूरी दुनिया अंधकार में लगने लगी। उसे अपने उस दोस्त की बातों पर यकीन होने लगा था। क्या इसलिए उसने कभी खुलकर अपने प्यार का इजहार नहीं किया? वह फूट फूट कर रोने लगी। मैं मान नहीं सकती, he loves me, he loves me यार, मानवी ने चिल्लाते हुए कहा। सिसकियों की वजह से उसके शब्द अस्पष्ट थे। जब अंदर का तेजाब बह निकला तो वह पुलिस स्टेशन की ओर चल पड़ी। शिकायत दर्ज करवाने के दौरान उसे कई जरूरी गैरजरूरी सवालों से दो चार होना पड़ा। मानवी हर सवाल का जवाब बड़ी दृढ़ता से दे रही थी। बात जब बिना ब्याह के सहजीवन की आई और महिला कांस्टेबल उसे ही कटघरे में खड़ी करने लगी तो उसके सब्र का बांध टूट गया। उसका दम घुटने लगा। वह वहां से उठी और घर के लिए चल पड़ी। उस दिन हर नज़र उसे नश्तर की तरह चुभ रही थी। सबकी हंसी व्यंग्यात्मक लग रही थी। उस दिन उसे सभी पुरुषों की आंखों में हवस की चमक दिख रही थी। मानवी शर्म से पानी पानी हुए जा रही थी। किसी से नजर मिलाने की उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी। घर पहुंचने के साथ ही उसने मानव पर चिल्लाना शुरू कर दिया। क्षोभ और शर्मिंदगी से वह पागल हुई जा रही थी। हर कमरे में जाकर वह मानव को ढूंढ रही थी, लेकिन मानव तो कहीं था नहीं। वह तो वहां से जा चुका था हमेशा के लिए। आभासी दुनिया से शुरू हुआ प्यार आभासी होकर ही रह गया। उसे दुनिया के सामने नंगा कर मानव भाग चुका था। इस धोखे के लिए मानवी बिल्कुल तैयार नहीं थी। उसने संपूर्णता के साथ मानव को स्वीकार किया था। वह मानव के इस ओछेपन को स्वीकार नहीं कर पा रही थी। दो साल तक दोनों सहजीवन में रहे थे। मानवी उसकी नस-नस से वाकिफ थी, लेकिन ऐसे किसी धोखे की गंध से वह दूर रह गई। उसे आत्मग्लानि हो रही थी, दुख हो रहा था। वह दोबारा पुलिस के पास नहीं जाना चाहती थी। घर पर कुछ बता नहीं सकती थी। मानव ने जो किया उसकी माफी भी संभव नहीं थी।
मानवी ने सोशल मीडिया के जरिए मानव को ट्रैक करना शुरू किया। जालसाजी करने वाला शख्स हमेशा अपने बचाव की तैयारी के साथ आगे बढ़ता है। मानव भी फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर सब की पुरानी आईडी को ब्लॉक कर नई आईडी बना चुका था, लेकिन मानवी भी हार मानने वाली नहीं थी। एक पुरानी कड़ी से उस का नया प्रोफाइल मिल गया। मानवी ने अपना एक नकली प्रोफाइल बनाया और उससे दोस्ती कर ली। नकली प्रोफाइल के जरिए उसने मानव को मजबूर कर दिया कि वह उससे मिले। एक बार फिर मानव आत्ममुग्ध हुआ जा रहा था। मिलने की बात सोचकर बार बार वह अपनी मूंछों पर ताव दे रहा था। उसकी आंखों में वही शैतानी चमक थी और होठों पर हंसी थिरक रही थी। दोनों के मिलने का स्थान मानव के ऑफिस का टेरेस गार्डन तय हुआ। मानव बेसब्री से आभासी दुनिया की इस नई दोस्त का इंतजार कर रहा था। एक एक पल गुजारना उसके लिए मुश्किल हो रहा था। थोड़ी इंतजार के बाद मानवी उसके सामने थी। उसे देख कर मानव चौंक पड़ा। जब तक वह कुछ समझ पाता, कुछ बोलता, मानवी बिजली की तेजी से आई और तेजाब की पूरी शीशी उसके चेहरे पर उड़ेल दी। पहले ठंडक और फिर जलन त दर्द से तद छटपटाने लगा। जलन व दर्द से वह छटपटाने लगा। मानवी पर तो जैसे भूत सवार था। वह चिल्लाती जा रही थी, तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद की, अब मैं तुम्हें बर्बाद करूंगी। इसी चेहरे से तुम सबको छलते हो न, अब ये चेहरा ही खत्म हो जाएगा। मानव अवाक रह गया। उसे इस अंजाम की उम्मीद न थी। उसके सोचने समझने की शक्ति खत्म हो गई थी। मानवी चीख रही थी, ठहाके लगा रही थी। मानव का चेहरा धीरे धीरे विभत्स हो रहा था। वह छटपटा रहा था। उसकी इस हालत को देखकर मानवी को एहसास हुआ कि वह अब भी उस इंसान से प्यार करती है। उसकी नफरत क्षणिक थी, लेकिन प्रेम स्थायी है। उससे उसकी यह छटपटाहट बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी। देखते ही देखते मानवी ने भी उस ऊंची छत से छलांग लगा दी और इस तरह दो जिंदगियां साइबर ट्रैप में फंसकर तबाह हो गईं।